हेलो, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि complete blood count जो टेस्ट होता है उसमें जो इम्पोर्टेंट पैरामीटर होते हैं एक्चुअली में उस पैरामीटर को हम कौन से Method से करते हैं। और नेक्स्ट वीडियो के सीरीज में हम जानेंगे उस Method से कितना आपका जो रिपोर्ट होता है एक्यूरेट आता है, कितना सटीक होता है ये Method. जैसे जो hemoglobin होता है लेबोरेटरी में टेस्ट किया जाता है उसको हम cyanide free S L S method से करते हैं। Actually cyanide free S L S में जो Method होता है ये अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, आप कौन से इंस्ट्रूमेंट से टेस्ट आपका करवा रहे हैं या लैब में जो इंस्ट्रूमेंट है उस इंस्ट्रूमेंट में अलग-अलग Method सेट रहता है। दूसरा आप देखोगे जो आरबीसी होता है वो इम्पिडेंस वेरिएशन Method होता है, उस Method से किया जाता है, ये भी आपके इंस्ट्रूमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही साथ एचसीटी होता है, एचसीटी को हम पल्स हाई अपरेज Method से हम चेक करते हैं। जब मशीन में जो आपका ब्लड जाता है तो वहाँ पर कुछ डाइल्यूशन बन के एक बाईपथ के द्वारा गुजरता है, उसके थ्रू एचसीटी का हम रेंज ले लेते हैं। जो ल्यूकोसाइट होता है उसको हम क्या करते हैं कि ल्यूकोसाइट को हम फ्लो साइटोमेट्री डीएचएसएस या आप माइक्रोस्कोपी के द्वारा भी चेक कर सकते हो। जो फ्लो साइटोमेट्री डीएचएसएस जो Method होता है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट Method होता है। आपके बॉडी के अंदर जो wbc होता है उसको काफ़ी ज़्यादा हद तक वह एक्यूरेट काउंट करके मशीन देता है। उसके जो डिफरेंशियल होते हैं जैसे neutrophil, lymphocyte, monocyte, eosinophil and basophil, ये जितने भी पैरामीटर होते हैं सबको हम डीएचएसएस Method से या आप माइक्रोस्कोपी मैनुअली भी कैलकुलेट कर सकते हो। जो नेक्स्ट पैरामीटर होता है वो होता है हमारा platelet काउंट, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसको हम इम्पिडेंस वेरिएशन Method से हम इसको कैलकुलेट करते हैं। और जब भी आपका platelet अगर कम आता है नॉर्मल रेंज से तो फिर डॉक्टर उसको माइक्रोस्कोपी पे भी कंफर्म करते हैं कि एक्चुअली में जो मशीन हमारा वैल्यू दिया है तो क्या वह एक्चुअली में माइक्रोस्कोप पे हमें सच में उतना वैल्यू दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा आपके complete blood count का जो टेस्ट होता है, जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है उसको हम कैसे Method से टेस्ट करते हैं।